हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel cook at home पर। और आज की रेसिपी है Masala soya chaap. दोस्तों, soya chaap जिसे कि हर कोई बहुत पसंद करता है, ये खाने में बहुत टेस्टी होते हैं और इनको बनाना बहुत ही आसान है। तो आज हम बनाएंगे Masala soya chaap, जो कि ग्रेवी वाले बनेंगे और इनको आप रोटी, चावल या नान के साथ सर्व कर सकते हो। तो दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। और चलिए शुरू करते हैं Masala soya chaap बनाना। तो soya chaap बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे soya chaap लेंगे। हमने यहाँ पे फ्रोज़न soya chaap लिए हैं। आप जब भी इनको मार्केट से ख़रीदोगे तो आपको ये इसी तरह मिलेंगे जिन पे की बर्फ़ लगी होगी। तो सबसे पहले हमने इनको बॉयल करना है। बॉयल करने से कम से कम आधे घंटे पहले हम इनको रूम टेम्परेचर पर रख देंगे, जिससे कि इनकी आइस मेल्ट हो जाएगी। उसका दोस्तों एक बर्तन में हम पानी लेंगे और पानी को हमने बॉयल करना है। जैसे ही पानी में एक उबाल आएगा उसमें हल्का नमक डालेंगे और हम इसमें soya chaap डाल के इनको बॉयल करेंगे। soya chaap को हमने बॉयल करना है दोस्तों। बॉयल करने से ही काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं और जो मसाले होते हैं इनके अंदर अच्छी तरह से बैठ जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने पानी में डाल दिया इनको। उसके बाद हम इनको हल्का करची की मदद से धीरे धीरे चलाते रहेंगे, जिससे कि soya chaap अच्छी तरह से बॉयल हो जाए और आपस में चिपकेंगे नहीं। तो लगभग चार से पाँच मिनट तक हमने इनको बॉयल करना है। उसके बाद हम इनको इस तरह से चेक करेंगे तो यहाँ पे हमारे soya chaap अच्छी तरह से बॉयल हो चुके हैं। इसके बाद हम इनको पानी से निकाल देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने इनको पानी से निकाल दिया है और उसके बाद हम इनको हल्का सा ठंडा होने का इंतज़ार करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों हमारे जो soya chaap है अच्छी तरह से बॉयल हो चुके हैं और इसके बाद ये ठंडे हो रहे हैं। जैसे ही soya chaap ठंडे हो जाएंगे इनको हम फ्राई करेंगे। दोस्तों अगर आप इनको फ्राई करना नहीं चाहते हो और आप तेल नहीं यूज़ करना चाहते तो आप इनको डायरेक्ट बॉयल करने के बाद भी इनको ग्रेवी में डाल सकते हो। तो यहाँ पे हमारे soya chaap ठंडे हो चुके हैं और उनका जो पानी है वो सूख चुका है। उसके बाद हम एक बर्तन में तेल गरम करेंगे और तेल में इनको फ्राई करेंगे। तेल को हमने मीडियम हीट पर गर्म करना है और तेल में डालने के बाद थोड़ी देर बाद हम इनको हल्के हल्के चलाते रहेंगे और दो से तीन मिनट तक हम इनको फ्राई करेंगे, जिससे कि ये इन पर अच्छा सा कलर आ जाएगा और ये काफ़ी क्रिस्पी हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, आपने इस तरह से इनको फ्राई करना है और बीच बीच में करछी की मदद से इनको हिलाते रहना है, जिससे कि soya chaap आपस में चिपकेंगे नहीं। और दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हो soya chaap अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। इन पर एक बहुत ही शानदार कलर आ चुका है, जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में भी, और ये काफ़ी क्रिस्पी हो चुके हैं बाहर से और अंदर काफ़ी सॉफ्ट है। तो यहाँ पे हमारे soya chaap तैयार हो चुके हैं और इसके बाद हम इनको हल्का सा ठंडे होने देंगे। और जैसे ही soya chaap ठंडे होंगे हल्के से, उसके बाद सबसे पहले हम इनके अंदर जो एक स्टिक होती है, जो कि लकड़ी होती है, उसको निकालेंगे। बॉईल करने के बाद दोस्तों इनको निकालना बहुत आसान हो जाता है। इस तरह से हम इसकी सारी लकड़ी निकाल देंगे और अब हम soya chaap को काटेंगे। soya chaap को हम यहाँ पे बिल्कुल छोटे-छोटे पीसों में काट रहे हैं, आप अपने हिसाब से इसको काट सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से हमने इनको छोटे-छोटे पीसों में काटना है। छोटे पीस करने से दोस्तों जो मसाले होते हैं इसके अंदर तक चले जाते हैं, जिससे कि soya chaap का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो हमने इस तरह से इसको छोटे कर लिया है और आप भी अपने हिसाब से इनको छोटे-छोटे पीसों में काट सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों हमारे जो soya chaap हैं अच्छी तरह से पक चुके हैं और जो कि अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है और बाहर से काफ़ी क्रिस्पी है।
तो यहाँ पे हमने soya chaap को तैयार कर लिया है और अब हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे। तो ग्रेवी के लिए दोस्तों हमने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए, उनको हमने बारीक चॉप कर लिया है। साथ ही तीन टमाटर लिए, इनको हमने मिक्सी में पीस के बिल्कुल प्यूरी बना ली है। उसके अलावा हम यहाँ पे चॉप गार्लिक और चॉप जिंजर लेंगे, साथ ही हम लेंगे चॉप ग्रीन चिली और चॉप कोरिएंडर। इसके अलावा दोस्तों हम यहाँ पे थोड़ा सा दही लेंगे एक बाउल में और अब हम इसकी ग्रेवी बनाना शुरू करेंगे। तो ग्रेवी बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले एक पैन लेंगे और उसको हमने मीडियम हीट पर गर्म करना है। जैसे ही पैन हल्का सा गर्म होगा उसमें डालेंगे तेल। हम यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रहे हैं और तेल जैसे हल्का सा गर्म हो जाएगा उसमें सबसे पहले हम डालेंगे खड़े मसाले। दोस्तों हमने यहाँ पर दो तेज़ पत्ते डाल दिए हैं, साथ ही हमने एक टुकड़ा दालचीनी का डाल दिया है। इसके अलावा दो बड़ी इलायची हमने यहाँ पर डाल दी हैं और चार से पाँच पीस हम डाल देंगे यहाँ पर लौंग। तो इस तरह से हमने खड़े मसाले डाल दिए और खड़े मसालों को हमने तेल में हल्का सा भूनना है। तेल में भूनने से मसालों का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो खड़े मसाले अच्छी तरह भुन गए। उसके बाद हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा को भी हमने अच्छी तरह से भूनना है जिससे कि इसका जो टेस्ट है वो पूरी तरह से निकल के आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने जीरा को तेल में भून दिया है और तेल जीरा जैसे ही चटकना शुरू होगा उसका जो कलर है हल्का चेंज हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच चॉप गार्लिक। यहाँ पर गार्लिक को हमने बिल्कुल बारीक चॉप कर रखा है और गार्लिक को भी हमने तेल में अच्छी तरह से भून देना है। गार्लिक को मीडियम हीट पे भूनना दोस्तों, इसका जो कलर है वो ज़्यादा ब्राउन नहीं होना चाहिए। इसको धीमी आंच पे हमने पकाना है जिससे कि इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गार्लिक को हमने भून दिया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जिंजर। जिंजर को भी हमने बिल्कुल बारीक चॉप कर रखा है और जिंजर को डालने के बाद ज़्यादा नहीं भूनना दोस्तों, नहीं तो जिंजर कड़वा हो जाता है। हल्का सा भूनने के बाद उसमें हम डाल देंगे चॉप अनियन। हमने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के अनियन लिए थे जिनको कि हमने बारीक चॉप कर रखा है और अनियन को हमने धीमे आंच पे धीरे धीरे करके हमने फ्राई करना है और इस तरह से हम इसको चलाते रहेंगे और हमने इसको अच्छी तरह से भूनना है जिससे कि ये अच्छी तरह से पक जाए और इसका जो कलर है वो बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा। इनको जितना अच्छा हम भूनेंगे उतनी अच्छी हमारी ग्रेवी बनेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अनियन को हमने बिल्कुल अच्छी तरह से भून दिया है। अनियन का जो कलर है वो ब्राउन हो चुका है और ये अच्छी तरह से भून चुका है। इसके बाद दोस्तों हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल दिया है, साथ ही हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर। हमने सारे मसाले डाल दिए इसमें और इसके बाद हम मसालों को प्याज के साथ हल्का सा भून देंगे। मसालों को तेल में भूनने से दोस्तों मसालों का टेस्ट और भी बढ़ जाता है और इसकी जो हमारी ग्रेवी बनती है वो काफ़ी अच्छी बनती है। पर मसालों को भूनते हुए हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इनको हमने ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो मसाले कड़वे हो जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मसालों को हमने अच्छी तरह से भून दिया। उसके बाद हम इसमें एक चम्मच चॉप की हुई ग्रीन चिली डालेंगे और ग्रीन चिली को भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। ग्रीन चिली आप अपने हिसाब से डाल सकते हो, अगर आपको स्पाइसी पसंद नहीं है तो आप बिना चिली के भी इसको बना सकते हो। तो यहाँ पर हमने मसालों को अच्छी तरह से भून दिया दोस्तों। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटो प्यूरी, जो कि हमने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, इनको हमने मिक्सी में पीस लिया है और उसके बाद हमने टमाटर की प्यूरी ऐड कर देनी है और टमाटर को भी हमने प्याज के साथ अच्छी तरह मिक्स कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने टमाटर को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और हमने अब टमाटर को पकाना है जिससे कि टमाटर का जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। इसके बाद दोस्तों इसमें हम हल्का सा नमक ऐड करेंगे और टमाटर को हमने धीमे आंच से पकाना है जब तक कि टमाटर अच्छी तरह से गल ना जाए। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने टमाटर को पकाना शुरू कर दिया है और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे जिससे कि टमाटर जलेगा नहीं और बर्तन की तली पे नहीं लगेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें हमने हल्का सा नमक ऐड करना है। नमक से टमाटर जल्दी गल जाता है और इसके बाद हमने टमाटर को भी अच्छी तरह से भूनना है जब तक कि टमाटर अच्छी तरह से पक न जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो टमाटर पकना शुरू हो चुका है और इसको हमने इसी तरह चलाते रहना है। मीडियम हीट पे पकाएंगे और जब तक हमारी ग्रेवी बन रही है दोस्तों तब तक हम एक बाउल लेंगे और एक बाउल में हमने यहाँ पे दो से तीन चम्मच दही के ले लिए और उसके बाद हमने दही को अच्छी तरह से फेंट देना है। दही डालने से हमारी ग्रेवी बहुत भी अच्छी बन जाती है दोस्तों, इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा बनता है। तो हमने दही को लेने के साथ ही इस तरह से अच्छी तरह मिक्स करना है जिससे कि दही का एक स्मूथ पेस्ट बन जाए और इसमें कहीं पर कोई लम्स न रहे। तो आप देख सकते हो दही को हमने अच्छी तरह से फेंट लिया है और इसके बाद हम इसमें इसको ग्रेवी में ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों टमाटर को हमने अच्छी तरह से भून लिया है। टमाटर अच्छी तरह भुनने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जिससे कि हमारी ग्रेवी बनेगी। यहाँ पे आप देख सकते हो टमाटर अच्छी तरह भुन गया है और इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे थोड़ा सा और पानी ऐड करने के बाद अच्छी तरह मिक्स कर देंगे जिससे कि हमारी ग्रेवी अच्छी तरह पक जाए। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने पानी डाल दिया ग्रेवी में और अब हम इसको चार से पाँच मिनट तक धीमी आंच से पकाएंगे तब तक कि हमारी ग्रेवी अच्छी तरह से पकने जाए और ग्रेवी जो है तेल छोड़ना शुरू ना कर दे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों चार से पाँच मिनट हो गई हमारी ग्रेवी को पकते हुए और ग्रेवी में देख सकते हो आप अच्छा एक उबाल आ चुका है और ग्रेवी ने अब तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। ग्रेवी के ऊपर आप देख सकते हो तेल आना शुरू हो चुका है, इसका मतलब हमारी जो ग्रेवी है वो पक के तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों हमारी ग्रेवी बनके तैयार हो चुकी है। इसके बाद हम इसमें ऊपर से दही डालेंगे जो कि हमने फेंट के रखी थी। यहाँ पे हमने तीन चम्मच दही लिया था, इसको हमने अच्छी तरह से फेंटा है और हम दही डाल देंगे। और दही डालने के बाद हम इसको हम लगातार चलाते रहेंगे जब तक इसमें एक बार बॉयल नहीं आएगा, नहीं तो हमारी जो दही है वो ग्रेवी को फाड़ देती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दही डालने के बाद इसमें एक उबाल आ चुका है और दही अब ग्रेवी के साथ अच्छी तरह मिक्स हो चुकी है। उसके बाद दोस्तों हम इसमें ऐड कर देंगे सोया चाप जो कि हमने चॉप करके रखी थी। यहाँ पर आप देख सकते हो हमने सोया चाप डाल दिए हैं और सोया चाप को हम ग्रेवी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे जिससे कि ग्रेवी के जो मसाले और जो सीजनिंग है ग्रेवी में वो सोया चाप के अंदर तक चली जाएगी। और सोया चाप डालने के बाद दोस्तों इसको एक से दो मिनट तक हम धीमे आंच से पकाएंगे जिससे कि मसाले चाप के साथ अच्छी तरह मिक्स हो जाएं और चाप का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो चाप और ग्रेवी अच्छी तरह मिक्स हो चुकी है और ग्रेवी में एक उबाल आ चुका है। हमारी जो ग्रेवी वो बनके तैयार हो चुकी है। इसके बाद दोस्तों इसमें हम चॉप कोरिएंडर डालेंगे और कोरिएंडर को अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर देंगे। इसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे दोस्तों और ग्रेवी में एक चम्मच हम क्रीम डालेंगे और साथ ही एक चम्मच इसमें बटर डालेंगे। क्रीम डालने से दोस्तों ग्रेवी में एक बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है, ग्रेवी का जो टेस्ट है वो भी बढ़ जाता है और ग्रेवी एक बहुत ही देखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है। इसमें ग्रेवी में काफ़ी अच्छी शाइनिंग आ जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी ग्रेवी बन के तैयार हो चुका है और सोया चाप अब रेडी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों इसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इस तरह से soya chaap को गैस से निकाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे जो soya chaap है बनके तैयार हो चुके हैं दोस्तों। एक बहुत ही आसान और टेस्टी रेसिपी है जो कि बनके तैयार हो चुकी है। इस तरह से लास्ट में आप इसमें हरा धनिया डाल के इसको सर्व कर सकते हो। तो दोस्तों हमारे जो soya chaap हैं ग्रेवी वाले वो बनके तैयार हो चुके हैं। एक बहुत ही टेस्टी और सिंपल रेसिपी है। तो दोस्तों आप इस तरह से इसको अपने घर पर बना सकते हो और इन्जॉय कर सकते हो। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों हमारे soya chaap बन के तैयार हो चुके हैं। आप भी इस तरह से अपने घर पर इनको बनाइए और इन्जॉय कीजिए। और दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसे बने आपके soya chaap. तो दोस्तों आप soya chaap बनाइए और इनको एंजॉय कीजिए। मिलते हैं अगले।